दोस्तों नमस्कार, मैं आपका भूपेंद्र नारायण सिंह INC TV पर स्वागत करता हूं। हिमाचल प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की एक बड़ी शिकायत के साथ मैं आप सबके सामने हाजिर हूं। सुक्खू जी के बारे में वैसे मेरी राय अच्छी है, उनके चुनाव प्रचार को मैंने कवर भी किया था चुनाव के दौरान, वहां भी मुझे कुछ गलत करते वो नहीं दिखे, लेकिन अब सीएम बनने के बाद वो जो कुछ कर रहे हैं उससे मुझे जरूर शिकायत हो रही है। अब देखिए, उन्होंने चुनाव प्रचार के दौरान वादा किया था कि अगर कांग्रेस सत्ता में आती है तो कैबिनेट की पहली बैठक में ओल्ड पेंशन स्कीम की बहाली होगी। और जब उन्होंने ये वादा किया था तो bjp ने बहुत हाय तौबा मचाया था। bjp नेताओं ने कहा कि ये कांग्रेस का फर्जी वादा है, कांग्रेस बस वोट बटोरने के लिए ओल्ड पेंशन का वादा कर रही है, सत्ता में आने के साथ वो अपना वादा भूल जाएगी टाइप की ढेर सारी बातें। लेकिन सुक्खू जी ने वाकई अपना वादा पूरा कर दिखाया। कैबिनेट की पहली बैठक में ही ओल्ड पेंशन स्कीम का ऐलान कर दिया। कांग्रेस की विचारधारा प्यार, भाईचारे और सच्चाई की मिसाल है। लोहड़ी के शुभ अवसर पर मुझे हिमाचल के कर्मचारियों की लंबित मांग ओपीएस को बहाल करते हुए बहुत खुशी हो रही है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि कर्मचारी सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर हिमाचल के विकास में अपना पूर्ण सहयोग देंगे। मतलब सुक्खू जी ने जो कुछ कहा था उसे करके दिखा दिया। सुक्खू जी का ये कदम देखने सुनने में जरूर अच्छा लग रहा है, लेकिन मेरा मानना है कि उन्हें bjp और उनके महानुभावों की भावनाओं का ख्याल रखना चाहिए। उन्हें समझना चाहिए कि bjp नेता उनकी तरह चुनावी वादे पूरे करने में यकीन नहीं रखते। भारतीय जनता पार्टी और उसके कर्णधार चुनाव के समय धड़ाधड़ वादे करते जाते हैं। कोई भी चुनाव हो, kisan बोलते हैं इनकम कम है, modi जी बोलते हैं सरकार में लाओ डबल कर देंगे। बेरोजगार बोलते हैं नौकरी चाहिए, modi जी बोलते हैं चुनाव जिताओ नौकरी पाओ। लेकिन यही modi जी चुनाव जीतते ही सारे चुनावी वादे पूरे करने की जिम्मेदारी नेहरू जी और हिंदू मुस्लिम के कंधों पर डाल देते हैं। चुनावी वादों के मामले में भारतीय जनता पार्टी के नेता जरा भी लोड नहीं लेते हैं। चुनाव के दौरान वो बड़े-बड़े वादे करते हैं, वादों की जमकर मार्केटिंग करते हैं, गोदी media पूरी तरह उनका माहौल बना देती है। फिर चुनाव खत्म होते ही modi जी मजमा समेट लेते हैं। अगले चुनाव में फिर कोई नया वादा, कोई नया नारा, कोई नया जुमला। मेरा मानना है कि सुक्खू जी को इस मामले में माननीय modi जी से प्रेरणा लेनी चाहिए। चुनावी वादा करने में बुराई नहीं है, समस्या वादा पूरा करने में है। अगर Sukhu ji old pension scheme की तरह अपने हर चुनावी वादों को पूरा करेंगे तो निश्चित रूप से प्रधानमंत्री modi जी और bjp के ढेर सारे नेताओं पर, राज्य सरकारों पर दबाव पड़ेगा। modi जी जैसे महानुभावों पर दबाव डालना या उन पर वादा खिलाफी का तोहमत लगाना निश्चित रूप से उनकी गरिमा के खिलाफ है। ऐसे में माननीय सुक्खू जी से गुजारिश करता हूं कि वो अपने बाकी चुनावी वादों के मामले में माननीय modi जी की भावनाओं को जरूर ख्याल रखें। दोस्तों, अगर आप भी इस मसले पर सुक्खू जी को कोई सलाह देना चाहते हैं तो जरूर बताइएगा। नमस्कार।